श्रीफल न्यूज परिवार की प्रस्तुति। श्रीफल न्यूज।
चंचलता मिटेगी तो दुख का स्रोत भी समाप्त हो जाएगा। परम पूज्य गुरु मां सृष्टिभूषण माता जी ने आज कहा कि दुख का पहला स्रोत है मिथ्या दृष्टिकोण, दूसरा है आकांक्षा। व्यक्ति में इतनी आकांक्षा है कि जिसका कोई समापन नहीं। तीसरा स्रोत है प्रमाद। मनुष्य को धन दौलत की तो याद रहती है, सम्मान की याद रह जाती है, लेकिन मैं चैतन्यमय हूँ, आनंदमय हूँ, इसकी याद नहीं रहती। चौथा स्रोत है कषाय, मतलब क्रोध, मान, माया और लोभ, इन सबको उद्दीप्त करती है चंचलता। जो मनुष्य आत्मा से परमात्मा बनना चाहता है उसे सबसे पहले ध्यान देना होगा चंचलता पर। अगर हमारी चंचलता मिटेगी तो दुख का स्रोत भी समाप्त हो जाएगा। परम पूज्य आर्यिका रत्न 105 श्री सृष्टिभूषण माता जी ससंघ का मंगल विहार श्री महावीर जी की ओर चल रहा है। आज सुबह का विहार गांव विहसना से भरतपुर के लिए हुआ। रिपोर्ट संजय पाटनी, बूंदी। पूज्य मुनि श्री धीर सागर जी महाराज का समता पूर्वक समाधि मरण हुआ। पूज्य आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज के शिष्य पूज्य मुनि श्री समय सागर जी महाराज के संघस्थ पूज्य मुनि श्री धीर सागर जी महाराज की आज 10 जनवरी को प्रातः लगभग ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर महावीर भवन गुना मध्य प्रदेश में समाधि हो गई है। पूज्य मुनि श्री धीर सागर जी महाराज की आज आहारचर्या बहुत अच्छे से संपन्न हुई। मुनिश्री ने देव वंदना की। उसके बाद पूज्य मुनिश्री समय सागर जी महाराज सहित छह मुनिराज के सानिध्य में समता पूर्वक समाधि मरण हुआ। ब्यूरो रिपोर्ट, shreephal news. श्रमण श्री विभंजन सागर जी मुनिराज श्री दिगंबर जैन मंदिर, Karkardooma metro station, Bahubali enclave, Delhi में विराजमान है और 12 जनवरी 2017 को सुबह 8 बजे श्री दिगंबर जैन मंदिर, सूरजमल विहार, दिल्ली के लिए मंगल विहार होगा। Bureau report, shreephal news.